दोस्तों, अगर आप भी अपने तिल मस्सों से परेशान हैं, यानी कि आपकी त्वचा पर तिल मस्से हो गए हैं और उन तिल मस्सों को आप रिमूव करना चाहते हैं, तो आज मैं आपको एक ऐसा सिंपल सा घरेलू नुस्खा बताऊंगी। इस नुस्खे से आप अपने त्वचा पर जो तिल मस्से हो गए हैं उनसे आप छुटकारा पा सकेंगे और उनसे आपको छुटकारा भी मिल जाएगा और किसी भी प्रकार का कोई दाग धब्बा नहीं होगा। और मैं आपको बता दूं, इसका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होगा। आपके अगर पुराने से पुराने तिल मस्से हैं उनसे भी आपको छुटकारा मिल जाएगा। तिल मस्से बहुत से लोगों को परेशान करते हैं, यानी कि त्वचा पर अजीब जगह पर हो जाते हैं, जैसे चेहरे पर हो जाते हैं, हाथों में कहीं हो जाते हैं, तो वो देखने में भद्दे लगते हैं। और आप उनसे छुटकारा पाना चाहते हैं तो आप ज़रूर ट्राई करना इस नुस्खे को। तो चलिए, इस नुस्खे को तैयार करने के लिए हमें लेना होगा कोलगेट। कोलगेट का पेस्ट मैंने यहाँ पे वाइट वाला लिया है, यानी कि सफ़ेद वाला, तो आप ये कोलगेट ही लें। तो हमें क्या करना है, कोलगेट को ले करके इस कटोरी में हमें डाल देना है। तो हमें कितना लेना है कोलगेट, हमें करीबन आधा चम्मच भर करके इसमें कोलगेट डाल देना है। तो आप देख सकते हैं मैंने आधा चम्मच करीबन कोलगेट का पेस्ट इसमें ले लिया है और डाल दिया है। अब इसके बाद में हम इसमें दूसरी सामग्री डालेंगे, वो है दोस्तों ये बेकिंग सोडा। ये देखिए, सोडियम बाइकार्बोनेट। तो आपको लेना है बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर नहीं लेना है, बेकिंग सोडा आपको लेना है। आप देख सकते हैं सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है ना, यानी कि मीठा सोडा। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, आप बिल्कुल ना घबराएं। आप यहाँ पे हमें कितना लेना है, आधा चम्मच करीबन हम इसमें बेकिंग सोडा डाल देंगे, यानी कि मीठा सोडा डाल देंगे। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं मैंने आधा चम्मच भर करके इसमें बेकिंग सोडा डाल दिया है। अब इसके बाद में हमें इसमें कौन सी सामग्री डालनी है, इसके बाद में हमें इसमें डालना है दोस्तों कैस्टर ऑयल, यानी कि एरंडी का तेल। कैस्टर ऑयल, एरंडी का तेल, कैस्टर ऑयल और ये बेकिंग सोडा और ये कोलगेट मिल करके आपकी जो तिल मस्से है ना उनको बिल्कुल रिमूव करेगा। तो यहाँ पे हम करीबन आधा चम्मच ही बराबर क्वांटिटी में हमें सारी सामग्री डालनी है। ये देखिए इस तरीके से आपको इसमें डाल देना है। मैंने आधा चम्मच कोलगेट का पेस्ट लिया है, आधा चम्मच ही मैंने इसमें बेकिंग सोडा लिया है और आधा चम्मच ही मैंने इसमें एरंडी का तेल लिया है। अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए कोई दिक्कत नहीं होगी। इतने में ही आपका एक स्मूथ पेस्ट बन जाएगा। हमें बहुत ज़्यादा स्मूथ पेस्ट नहीं बनाना है, हमें एक थिक पेस्ट ही इसका तैयार करना है। तो ये देख सकते हैं, इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है। और अगर आपको ऐसा लग रहा है कि ये थोड़ा सा ज़्यादा ही थिक हो गया है तो आप इसमें थोड़ा सा कैस्टर ऑयल इसमें और मिला सकते हैं। ये देखिए, बिल्कुल थोड़ा सा ही हमें इसमें और ऐड करना होगा। ये देखिए, अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे और अब आप देख सकते हैं ये एक स्मूथ यानी कि सॉफ्ट पेस्ट बन करके तैयार हो गया है हमारे तिल मस्सों को हटाने के लिए। अब आपको इसे कैसे लगाना है, कितनी देर लगाना है और कितने दिन लगाना है या फिर कितनी बार लगाना है, वो मैं आपको बताऊंगी। तो ये जो आप देख सकते हैं नुस्खा बनकर के बिल्कुल तैयार हो गया है। अब आप देख सकते हैं ये बिल्कुल स्मूथ पेस्ट है, बहुत ज़्यादा थिक ये नहीं है। अब हमें इसे कैसे लगाना है मैं आपको बताती हूँ। तो आपको करना क्या है, ये किस तरीके से लगाना है। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा कॉटन लिया था और कॉटन को इस तरीके से माचिस की तीली में लगा दिया है। तो हम क्या करेंगे, इस पेस्ट को लेंगे, ये देखिए इस तरीके से हम इस पेस्ट को ले लेंगे और ले करके जहाँ आपके तिल मस्से हैं आप उस जगह पर इस तरीके से, ये देखिए, केवल मस्सों पर ही लगाएं, बहुत ज़्यादा आपको इधर-उधर नहीं लगाना है, केवल मस्सों पर ही आप लगा दें। ये आप देख सकते हैं। इसके अगर आप इस पेस्ट को यूज करेंगे अपने तिल मस्सों में तो कुछ दिन के प्रयोग से ही आपके जो तिल मस्से हैं वो बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएंगे और इनका दाग धब्बा भी नहीं बचेगा। और मैं आपको बता दूं, इस नुस्खे से कोई भी आपको साइड इफेक्ट भी नहीं होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो अब आपको करना क्या है, इसको ऐसे ही लगा करके नहीं छोड़ना है। इसको आपको क्या करना है, इसको आपको यानी कि इसको, अ, बंद कर देना है। तो आप क्या करेंगे, कोई भी पॉलीथीन ले लीजिए, घर में पॉलीथीन बहुत सारी पड़ी होती हैं, आप वो पॉलीथीन ले लीजिए और इस तरीके से आप इसके ऊपर पट्टी टाइप की निकाल लें पॉलीथीन से और इस तरीके से आप इसको कवर कर दें। इस तरीके से हमें इसको बांध देना है। और इस तरीके से आपको क्या करना है, कितनी देर लगाना है, आपको इसे बांध करके करीबन 20 मिनट के लिए इसको छोड़ देना है, इसको ऐसे ही लगा रहने देना है। और 20 मिनट के बाद में आप इसे पानी से साफ कर लीजिए। बस इतना सा आपको करना है। तो इस तरीके से इस नुस्खे को लगभग लगभग आप करीबन 5 से 6 दिन तक यूज करेंगे और आप खुद ही देखेंगे आपके जो तिल मस्से हैं वो बिल्कुल रिमूव हो चुके हैं। आप खुद ही देखना और इनका एक भी दाग धब्बा नहीं बचेगा, एक भी साइड इफेक्ट नहीं है। तो इस तरीके से आप इसे ज़रूर ट्राई करना, ये बहुत ही ज़्यादा कमाल का और गजब का नुस्खा है। दोस्तों इस नुस्खे को आप ट्राई करना और मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताना कि आपको फ़ायदा मिला है नहीं मिला है, क्योंकि दोस्तों ये आजमाया हुआ नुस्खा है। इस नुस्खे को मैंने ट्राई किया है और तब मैं आपके सामने वीडियो लेकर के आई हूँ। और मुझे कमेंट करके आप बताना किस टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए, तो आप इसी तरीके से इस नुस्खे को यूज करें। तो दोस्तों ये जो पेस्ट है आपके तिल मस्सों को रिमूव करेगा, आपके तिल मस्सों को हटाएगा। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करें। मैं मिलती हूँ नई वीडियो उसके साथ, तब तक के लिए नमस्कार।